महाभारत के लिए आज भी बी आर चोपड़ा को याद किया जाता है। हालांकि महाभारत के अलावा उन्होंने कुछ फिल्में भी बनाई थी जिन्होंने बॉक्स ऑफिस इतिहास रच दिया था। बी आर चोपड़ा की बनाई मुख्य फिल्मों में एक निकाह भी थी। उन्नीस सौ बयासी में रिलीज हुई इस फिल्म को लेकर खूब बवाल हुआ था। यह एक कंट्रोवर्शियल मुद्दे पर बनी फिल्म थी जिसे ना देखने के लिए सिनेमाघरों के बाहर पोस्टर लगाए गए थे। लेकिन तमाम बैनर पोस्टर और विवादों के बीच भी फिल्म ने बॉक्स ऑफिस तहलका मचा दिया था। यही नहीं, उन दिनों इस फिल्म को लेकर माहौल कुछ ऐसा था कि फिल्म के चलते बी आर चोपड़ा के खिलाफ चौंतीस एफआईआर दर्ज हो गई थी। बावजूद इसके फिल्म का दर्शकों पर कुछ ऐसा जादू चला कि टिकट के लिए टिकट खिड़की में दर्शकों की लंबी लाइन लगी रही। फिल्म में दीपक पराशर, राज बब्बर और सलमा आघा जैसे कलाकार लीड रोल में थे। फिल्म में सलमा आघा एक सिंगर नीलोफर के रोल में थी, जबकि दीपक पराशर ने उनके शौहर नवाब वसीम और राज बब्बर ने उनके प्रेमी हैदर के रोल में थे। फिल्म तीन तलाक के मुद्दे पर बनी थी, लेकिन 24 सितंबर 1982 को रिलीज हुई इस फिल्म का नाम काफी विवादों के बाद बदला गया और निकाह कर दिया गया, जबकि फिल्म का टाइटल पहले तलाक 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 तय किया गया था। फिल्म ने दर्शकों को जितना एंटरटेन किया, उतना ही ये विवादों में भी रही। तीन तलाक के मुद्दे पर बनी ये एक ऐसी फिल्म थी जिसने मुस्लिम महिलाओं के दर्द के कई पहलुओं को बहुत बारीकी से दर्शकों के सामने पेश किया था। हालांकि फिल्म को लेकर निर्देशक बी आर चोपड़ा को काफी मुश्किलों का सामना करना पड़ा था। फिल्म के टाइटल का ऐलान करने से लेकर इसकी रिलीज के बाद तक ये लगातार विवादों में ही रही, लेकिन जैसे-तैसे फिल्म पूरी हुई और सफलता के झंडे गाड़ दिए। सौजन्य से न्यूज़ 18। आपको यह जानकारी कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं और ऐसे ही मज़ेदार वीडियो के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब करें। जय हिंद।